दोस्तो एक दिन पूरे शहर में एक खतरनाक जॉम्बी वाइरस फैल जाता है जिसके कारण पूरा शहर जॉम्बी में तबदील हो गया लेकिन ये बात घंशाम को नहीं पता थी जो कि अपने घर से बाजार की तरफ निकला था तब ही आचानक एक जॉम्बी घंशाम को भी का पायर है दूसरे दरवाजे के पीछे जहरीली गैस है तो तीसरे दरवाजे के पीछे एक खूखार भालू है क्या आप बता सकते हैं घंशाम किस दरवाजे का इस्तवाल करके अपने घर तक पहुँच सकता है इस पहेली को सुलजाने के लिए आपको अपने दिमाग का 100 प् असल घंशाम वेंपायर वाले दरवाजे से अपने घर पहुंच सकता है हम सभी जानते हैं वेंपायर खून पीते हैं घंशाम एक जॉम्बी बन चुगा है और उसके शरीर में खून नहीं है इसलिए उसे वेंपायर से डरने की कोई जरूरत नहीं तो दोस्तो क्या आपका भी यही जवाब था मुझे कमेंट करके बताना चलिए दोस्तो दूसरी पहेली की तरफ चलें आपको बताना है कि कौन सा कप सबसे पहले भरेगा क्या आप तयार हैं तो चलिए घड़ी को शुरू करते हैं अगर आप इस पहेली को सुलजा लेते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना समय समाप्त चलिए आंसर जान लेते हैं अगर आपका जवाब सी था तो आप बिलकुल सही हैं क्योंकि बाकी सभी पाइप ब्लॉक हैं इसका अर्थी यह हुआ कि सिर्फ कब सी ही भर पाएगा बाकी सभी खाली रह जाएंगे चलिए दोस्तो अगली पहेली की तरफ चलें इस पहेली में आपको पूमा कंपनी का सही लोगो गैस करना है आपके सामने दो अप्शन है जाहिर है इन दोनों में से एक लोगो सही है और दूसरा गलत चलिए गड़ी के शुरू करते हैं अगर आप सही लोगो को पहचान चुके हैं तो मुझे कमेंट करके बताना समय समापत चलिए आंसर बता देता हूँ ये वाला लोगो बिल्कुल सही था चलिए आज की तीसरी पहली की तरफ चलते हैं दोस्तो इन दोनों तस्वीरों में चार अंतर हैं ये चारों अंतर आपको 10 सेकेंड में ढूंड कर निकालने होंगे क्या आप तयार हैं? चलिए फिर घड़ी को शुरू करते हैं दोस्तो अगर आपको और ज़्यादा वक्त चाहिए तो आप वीडियो को पॉस भी कर सकते हैं आपको कितने अंतर दिखाई दिए मुझे कमेंट करके बताना समय समाप चलिए आंसर चान लेते हैं सब मरीन के रोटर ब्लेड का डिजाइन बदल गया है एक एक्स्ट्रा विंग दिखाई दे रहा है इसके अलावा पाइलेट भी दिखाई दे रहा है नीचे देखिए एक स्टार फिश गायब हो गई है दोस्तो क्या आपने इन अंतरों को पहचान लिया था? मुझे कमेंट करके बताना चलिए आप चोथी पहेली की तरफ चलते हैं आपकी स्क्रीन पर धेर सारी बकेट दिखाई दे रही है लेकिन इन में से एक बकेट बकेट सभी से अलग है वह ओड है क्या आप उसे पहचान पाएंगे? आपके पास सिर्फ 10 सेकेंड है चलिए गड़ी को शुरू करते है अगर आपको वह बकेट मिल गई है तो मुझे कमेंट करके बताना समय समाप चलिए आंसर चान लेते हैं ये वाली बकेट सभी से अलग है जरा इसके हैंडल को देखिए चलिए आज की आखरी पहली की तरफ चले ये एक इमोजी पजल है इन इमोजीस को देखकर आपको एक वर्ड गैस करना है तो क्या आप तैयार हैं? चलो फिर घड़ी को शुरू करते हैं समय खत्म होने वाला है जल्दी से अपना जवाब मुझे कमेंट करके बताईए चलिए आंसर जान लेते हैं सही जवाब था बटर फ्लाई दोस्तो रोज इसी तरह की मज़े